Hey all, welcome back to Booksutra eight rules of love by jayshetty Part two. इसके बारे में जल्दी से बात करेंगे। चार रूल्स डिस्कस कर चुके हैं, चार और करेंगे। एक डिस्क्लेमर, अगर आप एक Toxic Relationship में हो, आपका दिल टूटा हुआ है, दुखी हो, कहीं स्टक हो, हार्ट ब्रेक हुआ है, ये वीडियो आप आखिरी तक देखो। नहीं है सब फेरी टेल जैसा चल रहा है, बहुत स्मूथ, स्वाइप अप एंड कुछ और अच्छा देख लो। अभी जो फिफ्थ रूल है इसमें लिखा था purpose come first. So purpose come first means अगर आपकी जो लाइफ में purpose, आप एक हस्बैंड या एक वाइफ या एक बॉयफ्रेंड या गर्लफ्रेंड बनने के लिए नहीं पैदा हुए हो ना, कुछ और भी होगा ना आपके जीवन का मतलब मकसद कुछ और करना होगा, या कुछ आपने सोचा हो कि नहीं यार ये मुझे लाइफ में करना ही है, जो आप बचपन से सोचते आ रहे हो, relationship के बाद शायद आप कुछ बदल गए हो। तो उसमें लिखा था कि purpose come first, you come first. Okay, so एक हस्बैंड अपनी वाइफ से पूछते तुम लिखो प्रायोरिटी क्या है तुम्हारी लाइफ में, कौन कौन तुम्हारी प्रायोरिटीज़ है, और मैं लिखता हूँ। तो लड़का भाई लिखता है कि मेरे बच्चे मेरी प्रायोरिटी, उनका एजुकेशन, फिर मेरे पेरेंट्स, मेरी वाइफ, ऐसा। वाइफ लिखती है, स्टार्ट ही करती है कि सबसे पहली प्रायोरिटी मैं खुद। हस्बैंड का दिमाग ख़राब हो जाता है, बोले तुम अपने आप को सबसे पहले क्यों लिख रही हो? तो वाइफ बोलती है यार मैं खुद खुश रहूँगी तो ये घर चला पाऊँगी ना, मैं तो खुशियाँ बांट पाऊँगी ना, मैं अ, अपने आप से प्यार करूँगी तो किसी और को प्यार दे पाऊँगी, राइट? अगर मैं खुद से ही नफरत कर रहा हूँ, खुद को ही कुत्ता कमीना समझ रहा हूँ, खुद ही दुखी हूँ, तो मैं क्या किसी से अच्छे से बात करूँगा, क्या मैं प्यार बांटूंगा, क्या मैं किसी को देख के स्माइल करूँगा, right? So at the same time career के बारे में अगर बात करें तो कई बार क्या होता है कि आपका पार्टनर शायद कुछ और लाइफ में करना चाहता है, या उसका एक गोल है कि मुझे ये करना है, या मैं ये जॉब छोड़ के मुझे स्टार्टअप करना है, या मुझे कंटेंट क्रिएटर बनना है, वीलॉग कुछ भी करना है मुझे। बट हो सकता है एक साल पहले आपने कोई होम लोन ले लिया हो ये सोच के कि नहीं यार दोनों की सैलरी है, बट अब वो इंसान वो बात नहीं कह सकता आपसे, वो नहीं बोल सकता कि मैं जॉब छोड़ के स्टार्टअप करने वाला हूँ, मैं जॉब छोड़ के कंटेंट क्रिएशन करूँगा, नहीं बोल सकता। कैसे बोलेगा? उसको पता है आपका, आपकी नींद उड़ जाएगी ऐसा बोलेगा तो, आपके घर की बुनियाद हिल जाएगी ऐसा बोलेगा तो। तो आदमी अंदर ही अंदर परेशान होता रहता है, किसी के साथ भी हो सकता है। बट अगर ऐसा कुछ है तो आप आपस में डिस्कस करो कि यार मुझे ये करना था बट ये सिचुएशन है तो हम नहीं कर सकते, क्या मैं ऐसा कुछ सोच सकता हूँ क्या, क्या मैं सोच के कुछ गलत तो नहीं कर रहा हूँ? और फिर अगर आपका पार्टनर बोलता है नहीं यार आ, कर सकते हैं, तो मैं एक जॉब चेंज कर लेता हूँ, या वीकेंड वीकेंड हम दोस्तों से जो मिलने जाते हैं मेरे या तुम्हारे दोस्तों से, वो हम नहीं करेंगे, तब तो अपना कुछ कर लेना, मैं कुछ घर के काम में हेल्प कर दूंगा, या मैं कुछ काम में जा लेता हूँ, तुम इस चीज़ पे करें, क्योंकि मेरा purpose क्लियर है, मुझे जॉब करनी है, राइट? तो ऐसा हो सकता है। तो ये कुछ बातें डिस्कस की गई थी जो मुझे लगता है थोड़ी सी इंपॉर्टेंट हैं। सिक्स पॉइंट, विन और लूज टुगेदर। ओके, सो अब किसी से आप बात करते होते तो अजीब बात हो गई ना कि कोई आर्ग्यूमेंट है तो आप सही हो, सामने वाला गलत, या आप जीते सामने वाला हारा, आप चिल्ला चिल्ला के बात करके अपने आप को सही साबित कर रहे हो, वो ठीक है, वो एक डिफरेंट लुकआउट है चीज़ों को देखने का। बट आप दूसरे को नीचा दिखा के, दूसरे की बुराई करके उसको गलत गधा साबित कर रहे हो तो फिर प्रॉब्लम है या अब्यूज़ है।
पैसे खर्च करने में अगर दो लोग का पॉइंट ऑफ व्यू अलग है तो आप अगर बोलो कि नहीं यार ये गलत कर रहे हो या ये वैसा है, different in difference in opinion, but आप सामने वाले को बिल्कुल बोल रहे हो कि भाई तू एक एक रुपये मुझसे पूछे खर्च कर, ये क्या कर दिया वो क्या कर दिया, उसको नीचा दिखा रहे हो, बेवकूफ़ बता रहे हो उसको, अब्यूज़ है। और विन और लूज टुगेदर का मतलब मोटा ये है कि अगर मैं किसी इंसान के साथ रह रहा हूँ, छत शेयर कर रहा हूँ, बेडरूम शेयर कर रहा हूँ, और अब मैं उसे जीत भी गया तो उसको तो हराया ना मैंने, दुश्मन के साथ मैं कैसे रह सकता हूँ? आप किसी से बहुत हीटेड आर्ग्यूमेंट हो, आप तो जीत गए, आपने सही साबित कर लिया अपने आप को, पर उसको तो छोटा फील करा दिया ना, उसको तो हरा दिया ना, और जीत के भी आप फिर हार गए। तो उसमें यह है कि अगर आपका ऐसा कुछ हो रहा है, ऐसी कोई चीज़ हो रही है, तो उसकी रूट कॉज तक जाओ। और कई बार रूट कॉज हमें सामने से दिखता नहीं है। एग्जाम्पल पर्पस वाला ही मैं बता रहा हूँ कि अगर आपके पार्टनर कुछ करना था, कुछ कोई रिस्की डिसीजन लेना था, बट वो आपके कारण नहीं ले पा रहा है और उसको लग रहा है कि नहीं मैं घर देखता हूँ, मैं घर संभालता हूँ और तुम जाके ये करो, और फिर किसी टाइम पे ऐसा होता है कि वो आदमी आपकी वैल्यू नहीं करता है, अब वो औरत आपकी वैल्यू नहीं करती है कि नहीं यार तुम घर ही तो संभालते हो, यही तो करते हो, एंड then फिर आपको लगेगा यार कि फक क्या कर दिया मैंने, मतलब उसको वैल्यू ही नहीं है उस चीज़ की, राइट। और फिर वो कहीं ना कहीं वो चीज़ निकल जाती है। एट द सेम टाइम अगर कोई लड़ाई हो रही है, कोई चीज़ पे आर्ग्यूमेंट हो रहा है, तो आप सामने वाले को समझने की कोशिश करो और एक प्रॉपर ठंडे दिमाग से लिस्ट बनाओ क्या चीज़ें गलत हैं, क्या चीज़ें सही हैं, और फिर आपस में डिस्कस करो इंस्टेड ऑफ लड़ाई करने के। और आपकी लड़ाई का तरीका क्या है? अगर आपकी लड़ाई का तरीका ये है कि बात करना बंद कर देता हूँ, वो अलग बात है, एक घर में रह के बात नहीं कर रहे यार, बेवकूफ़ी है। आपका ये तरीका है कि नहीं मैं चिल्ला देता हूँ, मैं शोर मचा देता हूँ, वो एक अलग तरीका है, वो भी गलत है। तो आप जो तरीके से आप चीज़ें सॉल्व करने की कोशिश कर रहे हो, अगर वो सॉल्व नहीं हो रही हैं तो फिर आपको तरीका बदलना है, तो उस तरीके पर फोकस करो। किसी को एकदम नीचा दिखा के आप उसको नहीं जीत सकते, क्योंकि अल्टीमेटली आप हारोगे लॉन्ग टर्म में, ठीक है। ये इस टॉपिक में लिखा हुआ था। एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक बहुत सारे लोगों के लिए, बहुत सारे लौंडों के लिए जो अभी उनका दिल टूटा है, मतलब इंस्टाग्राम में आप देखते रहते हो ऐसे रोने धोने वाले स्टेटस क्यों इतने सारे लाइक्स और शेयर होते हैं उसमें, यार दिल टूटा है लोगों का बहुत ज़्यादा। तो उसके बारे में बात करते हैं। एक बहुत ही बढ़िया टॉपिक था, don't break in a breakup, don't break in a breakup. तो breakup की बहुत सारी वजह हो सकती है, ठीक है। एक बहुत ही कॉमन वजह थी अब्यूज़। अगर आपका अब्यूज़ हो रहा है, आपको फिजिकल मेंटल जो भी है, आप प्लीज़ हेल्पलाइन नंबर पे कॉल कॉल करो, पुलिस को कॉल करो, लोगों की हेल्प लो। आपने केसेस देखे हैं न्यूज़ में, मर जाते हैं लोग इन ऐसे Toxic Relationship में रह के, हेल्प नहीं लेते किसी की। अगर वो हो रहा है निकल जाओ वहाँ से यार, कट लो। अगर दूसरा बहुत ही कॉमन रीज़न है Infidelity, चीटिंग, ठीक है।
उस पर बहुत कंट्रोवर्शियल बात लिखी थी और आपके अपने पॉइंट ऑफ व्यू हो सकते हैं उस पर। सो, अगर कोई इंसान चीटिंग करता है, उसके साथ चीटिंग होती है, वो उस टाइम में दोनों ही बहुत लो पॉइंट पे होते हैं, अपने वर्स्ट फेज़ में होते हैं, उनके इमोशन एकदम लो होते हैं। उस फेज़ में आप कुछ परमानेंट डिसीजन आप ले रहे हो कि नहीं यार मैं अब इस इंसान को साथ छोड़ के इसके साथ चला जाऊंगा, गलत है, क्योंकि उसको पता है आप चीटर हो तो शायद वो आपकी रिस्पेक्ट नहीं कर पाए। दूसरी चीज़, आपको अगर ये पता है कि नहीं यार ये आदमी के साथ मतलब या औरत के साथ अट्रैक्शन लेवल नहीं हो पा रहा है, या इंटीमेसी नहीं रही है, या ये मुझे टॉलरेट ही नहीं होता है, या मतलब मैं परेशान हो गया हूँ, परेशान हो गई हूँ, या ये मुझे टाइम नहीं दे सकता है, गलती है, जो भी आपको रीज़न पता होना चाहिए कि ऐसा क्यों हुआ। अगर आपको रीज़न नहीं पता और आप बोल रहे हो पता नहीं ऐसा क्यों हो गया, तो फिर प्रॉब्लम बहुत बड़ी है, और वो फिर इस relationship में नहीं अगले में भी होगी। आपको रुकना है ना ये करते करते एक पॉइंट ऑफ टाइम पे, एक जगह पे। तो इसलिए इसमें लिखा था कि अगर ऐसा कुछ है तो आप उसका रीज़न ज़रूर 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 पता करो अपने लिए और सामने वाले के लिए, उसकी प्रॉपर रीजनिंग दो अपने आप को भी, ठीक है। और फिर अगर बच्चों के लिए या ऐसी कोई सिचुएशन होती है कि आपको लग रहा है नहीं गलती हो गई है और सामने वाले की भी गलती थी इन सब चीज़ों में, तो आप अगर हो सकता है तो उसको सॉल्व करने की कोशिश करो, बट उसके लिए आपको बहुत ज़्यादा एफर्ट डालने पड़ेंगे, आपको ट्रस्ट गेन करने के लिए बहुत कुछ करना पड़ेगा, राइट। मूवीज़ में तो दिखाते हैं बहुत कि नहीं यार वो इसने धोखा दे दिया, फिर बाद में पति रो दिया, फिर सब लोग साथ में खुशी खुशी रहने लगे। रियल लाइफ में ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता, मर्डर फिल्म नहीं चल रही है, कुछ भी हो सकता है, गाना गा के सॉल्व नहीं हो रही चीज़ें, राइट। सो आपको ये देखना पड़ेगा। और अगेन ये टॉपिक बहुत ही ब्रॉड है, बहुत ही इसमें बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं, बट इसमें रीजंस कुछ कुछ लिखे थे कि अगर कोई आदमी मतलब कोई इंसान आपके साथ है और आपको टॉलरेट ही नहीं हो पा रहा हो पा रहा है, तो आपको थोड़ा उसके साथ रह के उसमें अच्छाइयाँ देख के वो जो इनटॉलरेंस लेवल है उसको टॉलरेंस तक ले जाना है और फिर अंडरस्टैंडिंग तक ले जाना है। जब आप उसको समझ जाओगे भाई ऐसा क्यों है, बट प्यार करता है मुझसे, तो अंडरस्टैंडिंग के बाद आप उसको एक्सेप्ट करो, फिर अप्रिसिएशन तक जाता है ये चीज़। तो कुछ पॉइंट्स लिखे थे, सही हो सकते हैं, गलत हो सकते हैं, बट ये इसमें डिस्कस किया गया था, Infidelity के बारे में बात थी। और एक बहुत ही अच्छी बात थी जो मतलब कई लोगों के काम आएगी। तो कई बार जब आपका दिल टूटना है ना, तो आपको लगता है यार मेरी लाइफ में कोई वैल्यू नहीं है, क्या मैं इसके लिए इसने मुझे इतना धुतकार दिया या मेरी मतलब बिल्कुल बेइज्जती कर दी, तो क्या मैं इतना बुरा हूँ, इतना मैं मेरी लाइफ की कोई वैल्यू नहीं है। कई लोग सुसाइड कर लेते हैं इस चक्कर में, पहले बहुत होता था, अभी भी शायद होता है, मतलब प्यार में धोखा मिलने से आदमी सुसाइड कर लेता है, मर जाता है। तो उनको लगता है कि यार मेरी लाइफ में कोई वैल्यू ही नहीं है, मतलब जिस इंसान के लिए इतना कुछ किया, इतना उसको प्यार दिया, वो कुछ नहीं कर रहा है मेरे लिए। और breakup की सबसे मतलब बुरी बात क्या होती है ना कि आप जब प्यार में होते हो तो आप हर छोटी बड़ी बात, हर खुशी, हर दुख उस इंसान के साथ शेयर करते हो। इसमें एक और अच्छी बात लिखी थी कि अगर आप अपनी सबसे बड़ी खुशी तीन आप लिस्ट बनाओ कि आप मैं जैसी मेरे को गुड न्यूज़ मिलती है मैं तीन लोग के साथ शेयर करता हूँ। उसमें अगर आपका पार्टनर नहीं है ना तो प्रॉब्लम है, ठीक है। उसमें अगर आपका पार्टनर नहीं है तो बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। आपको लगता है कि नहीं यार ये खुशी, ये दुख मैं उसका शेयर करूँगा तो क्या बोलेगा मेरे को, या मैंने ऐसा कर दिया तो मेरे बारे में क्या सोचेगा, मैंने अगर अपने बॉस को चिल्ला दिया तो मेरे बारे में क्या सोचेगा, या मैंने आ, ये नई चीज़ खरीद ली, या मैंने नया आ, मेरे को प्रमोशन मिल गया, मैंने उसको बता दिया तो उसको बुरा लगा यार क्योंकि इसने मेरे लिए जॉब छोड़ दी। हाँ, अगर वो टॉप थ्री लोगों में वो नहीं है इंसान तो प्रॉब्लम में है, राइट। तो अगेन अगर आप वैल्यू कोई आपकी नहीं कर रहा है और आपको ऐसा लग रहा है कि मेरी वैल्यू नहीं हो रही है, तो उस पर एक बहुत ही बढ़िया कहानी थी। एक बेटा अपने पापा से बोलता है, पापा मेरी लाइफ की कोई वैल्यू नहीं है, मुझे सब लोग धोखा देते हैं, मेरी गर्लफ्रेंड ने बहुत बुरी तरीके से मुझे breakup किया, मुझे लग रहा है कि मेरे जीने का कोई मतलब ही नहीं है, कोई वैल्यू नहीं है। तो उसका पापा बोलता है कि ये एक मैं तुझे पत्थर देता हूँ, वो पत्थर वाले के पास जा, उसको ये पत्थर दिखा और वो पूछे कितने का बेचोगे, तो, तो उसको ऐसे उंगली दिखा देना, दो उंगली, ठीक है, इतना कर। तो जाता है पत्थर वाले के पास कि यार ये पत्थर देखो लोगे क्या, पत्थर वाला पत्थर देखता है, बोलता है ठीक है, दो रुपये दूँगा, कितने का, तो दो उंगली दिखाता है, बोलता है दो रुपये का, ठीक है चलेगा। वो बंदा फिर वापस आ जाता है, बोलता है पापा वो दो रुपये का बोल रहा था। बोलता है अब तू एंटीक वाले के पास जा। एंटीक वाले के पास जाता है पत्थर लेके, एंटीक वाले को बोलता है भैया पत्थर देखो कितना दोगे। एंटीक के बाद देखता है पत्थर स्मूथ है, अच्छा दिख रहा है, हाँ पुराना होगा, कितने का, बंदा दो उंगली दिखाता है। तो एंटीक वाला बोलता है कि मैं चल तू दो सौ मांग रहा है ना, दो सौ का दिया, ठीक है, है दो सौ में। फिर वो पापा के पास जाता है, पापा बोलते हैं अब इसको लेके तू पॉलिश कर और ज्वेलर के पास जा, थोड़ा पॉलिश करता है, हम भी पॉलिश होते हैं ना टाइम के साथ साथ। वो फिर ज्वेलर के पास जाता है, तो ज्वेलर वो पत्थर देखता है, बोलता है कितने का बेचेगा भाई, तो वो बोलता है दो, तो दो लाख, चल ठीक है दो लाख का है, नीलम है, दो लाख हो गया, मैं और तराश लूँगा इसको, मैं अच्छे नेकलेस में ला के इसको और लाखों का बेचूंगा। तो बेटा खुशी खुशी पापा के पास जाता है, पापा वो दो लाख दे रहा है। उसका पापा बोलता है एग्जैक्टली कि तू कोई एक आदमी तेरी वैल्यू डिसाइड नहीं करेगा ना, तू पॉलिश होके अच्छा होके शायद कोई और तेरी असली वैल्यू पता कर पाएगी, तू अंदर से क्या है, तू एक्चुअल में क्या है। हो सकता है तो हम अभी तक वो पत्थर वाले जिसके पास साला गोबर बुद्धि उसको पता ही नहीं है, वो उसने पत्थर ही देखे हैं या किसी इंसान ने चूतिए ही देखे हैं लाइफ में, तो वो आपको वही देखेगा ना कि नहीं यार ये छोटा है बड़ा है, दो रुपए की वैल्यू करेगा। बट आप ज्वेलर के पास जाओगे ना, जो हीरे हैं जिसके पास, वो हीरे जैसे ही आपकी वैल्यू करेगा। वो देखेगा कि अगर आप में दम है तो आप हीरे हो, वो पहनेगा यार आपके नाम का नेकलेस, मंगलसूत्र जो भी है, right. So it's a good story and ये था पूरे चैप्टर में। और breakup breakup को लेके बहुत कुछ चीज़ें लिखी थी, वही मैं बोला कि दिल टूटा है तो ये वाला चैप्टर पढ़ रहा। जो उसका आखिरी रूल था वो मुझे समझ में नहीं आया, मतलब पढ़ा मैंने, मुझे ठीक नहीं लगा। लव अगेन एंड अगेन, ठीक है, तो वो रणबीर कपूर का गाना है ना, प्यार होता होता कई बार है, वो वाला नहीं था इसमें। इसमें ये था कि हाँ प्यार ठीक है, प्यार दूसरी बार करो, तीसरी बार करो, कई बार इंसान गलत है, कई बार माहौल गलत है, सिचुएशन गलत है, तो इसका मतलब ये नहीं प्यार गलत है, वो ठीक है, फेयर पॉइंट। बट आप उसमें लिखा था कि दुनिया में सबसे प्यार से बात करो, प्यार बांटो, अच्छे से बात करो, स्माइल करो, खुशी खुशी सबसे बात करो, but it's not a right way, because आपको पता है दुनिया में हरामी लोगों की तादाद अच्छे लोगों से कितनी ज़्यादा है, और आप सबके साथ अगर अच्छे से बात करोगे, प्यार से बात करोगे, लोग आपका बहुत फ़ायदा उठाएंगे और आप लग जाएंगे आपके जीवन के। तो ये चैप्टर, ये रूल से मैं तो मतलब मुझे तो डिसएग्रीमेंट ही हो रहा है, मतलब मुझे इतना कुछ समझ, मतलब बहुत ही ज़्यादा सुपरफिशियल लग रहा था कि how to love everyone, how to treat everyone like my family, ये भी तो इंसान है, ये भी तो बहुत अच्छा है यार, वो इंसान मान लो नीच हुआ एक नंबर का, वही मुझे चाकू मार दे तो मैं क्या कर लूँगा, राइट। सो ये रूल मुझे उतना कुछ ठीक ठाक नहीं लगा, बट ओवरऑल बुक ठीक है, आप दोनों पार्ट देख सकते हो। अगर ठीक लगी बुक तो आप ये बुक खरीदो, पढ़ो, शेयर करो दोस्तों के साथ। एंड ये अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ चैनल को आप लाइक करो, सब्सक्राइब करो, शेयर करो, किसी ने रोका नहीं है। और हम एक दो महीने का अभी ब्रेक लेंगे, थोड़ा सा मैं ब्रेक लूँगा, तो अनसब्सक्राइब मत करो, अनफॉलो मत करो। Thank you.